बाय डेफिनेशन menopause है जब एक साल तक किसी औरत को ब्लीडिंग नहीं रहती है और उसके बाद ब्लीडिंग होना तो नॉर्मल नहीं है, नहीं होनी चाहिए कि ये एक डेंजर साइन है, खतरे की निशानी हो सकती है। सबसे ज़्यादा वरी करते हैं कि कहीं प्राइवेट पार्ट्स में कोई कैंसर की पॉसिबिलिटी है और ये इस तरह की जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो ओवरवेट लेडीज़ में ज़्यादा आती है।
नमस्कार, Sehatnama देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत। सबसे पहले गुजारिश, Sehatnama को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आज एक बार फिर Sehatnama में हम बात करने जा रहे हैं menopause से ही रिलेटेड। menopause से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आप चैनल में देख सकते हैं, महिलाओं के लिए ये खासकर हेल्पफुल हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, आप वहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। आज बात menopause के बाद क्या जो ब्लीडिंग कभी-कभी होती है, क्या वो नॉर्मल है? डॉक्टर लवलीन सोढी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत ma'am.
Thank you.
So menopause series पे बहुत सारे वीडियोस हैं, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, देखा जा सकते हैं। लेकिन menopause के बाद ब्लीडिंग होना, एक बार फिर से पीरियड्स जैसे होना या स्पॉटिंग होना, uh, क्या नॉर्मल है?
नॉर्मल तो बिल्कुल भी नहीं है। बाय डेफिनेशन menopause है जब एक साल तक किसी औरत को ब्लीडिंग नहीं रहती है, टोटल एक साल तक पीरियड्स बंद हो जाते हैं, उसको menopause कहते हैं। और उसके बाद ब्लीडिंग होना तो नॉर्मल नहीं है, नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये एक डेंजर साइन है, खतरे की निशानी हो सकती है, जिसके अंदर हम सबसे ज़्यादा वरी करते हैं कि कहीं प्राइवेट पार्ट्स में कोई कैंसर की पॉसिबिलिटी है। जब मैं बोलती हूँ पॉसिबिलिटी, ये नहीं है कि अब ब्लीडिंग हो गई तो अब जी कैंसर हो गया। कैंसर होने की पॉसिबिलिटी आप मान के चलो पाँच परसेंट लोगों को कैंसर हो सकता है, नाइन्टी फाइव परसेंट को फिर भी नहीं होगा, लेकिन वो पाँच परसेंट को हम तभी तभी पकड़ेंगे अगर हम सारे सौ के सौ का चेकअप करेंगे। और अक्सर वो इतने अर्ली स्टेज में पता भी लग जाता है, अगर कोई इग्नोर नहीं करता है, जैसे प्रॉब्लम स्टार्ट हुई चेकअप कराया तो फिर उसका अच्छा इलाज भी हो सकता है अगर कैंसर भी हो तो।
हम्म, यानी 95% राहत की बात है कि कोई डर की बात नहीं होती, चाहे वो स्पॉटिंग हो, थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हो या ज़्यादा ब्लीडिंग हो, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हाँ, थोड़ी सी ब्लीडिंग में कम चांसेस है कि कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी, लेकिन फिर भी थोड़ी सी ब्लीडिंग में ही चेकअप कराना ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई प्रॉब्लम है वो सबसे पहले तो फर्स्ट प्रेजेंटेशन, जब सबसे पहले तो सिम्टम थोड़ी सी ब्लीडिंग से ही अक्सर शुरू होगा, उसको इग्नोर करते जाएं तो फिर ज़्यादा ब्लीडिंग भी हो सकती है और उस टाइम तक फिर बीमारी बढ़ भी सकती है।
यानी कि अगर आपकी उम्र बयालीस से पचास के बीच है, आपको एक साल तक पीरियड्स नहीं हुए हैं और उसके बाद अचानक कभी ब्लीडिंग होती है तो ज़रूर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो जब आ, ऐसी महिलाएं डॉक्टर के पास आपके पास आती हैं तो किस तरह के आप टेस्ट करते हैं?
पहले तो हमारे कंट्री में, जो हमारे देश में मीनोपॉज की उम्र जो है करीब करीब छियालीस साल है, फोर्टी सिक्स ईयर्स, ठीक है। लेकिन किसी को जल्दी भी menopause हो सकता है, पैंतीस में भी हो सकता है, चालीस में भी हो सकता है, पचास में भी हो सकता है, पचपन में भी हो सकता है। पचपन से लेट हो तो हम लोग इनफैक्ट अगर पचास से कोई लेट हो रहा है, हम कहते हैं कि प्रॉपर चेकअप करा लो, अब ये लेट हो रहा है, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो सकती है। तो किसी को भी अगर साल भर से पीरियड नहीं आए हैं, पहले तो यंग एज वाले जो हैं जिनकी उम्र पैंतालीस से कम है, उनमें हम प्रिज्यूम नहीं कर सकते कि अगर पीरियड एक साल से बंद हो गए तो menopause है, उनमें कोई और कारण भी हो सकते हैं, ठीक है ना।
पीरियड्स बंद होने का।
पीरियड पीरियड हाँ, जब पैंतालीस पचास साल के आसपास जाके बंद होते हैं तब अक्सर वो menopause होता है। और नॉर्मली गायनेकोलॉजिस्ट के पास महिलाएं जाती हैं, चेकअप होता है और या अल्ट्रासाउंड टेस्ट वगैरह होते हैं, तो अगर डाउट है तो हमें पता लग जाता है कि हाँ जी अब ये menopause है और ये menopause नहीं है, ठीक है ना। और इसके कारण में जो यंग एज में आके तो कई बारी किसी भी, जैसे menopause का कारण है अंडा बनना बंद हो गया, तो कभी साल भर के बाद भी ऐसा हो सकता है कोई एग बनना चालू हो गया है तो उससे भी ब्लीडिंग हो सकती है। कईयों में किसी और कारण से पीरियड रुका हुआ है और वो साल भर के बाद नेचुरली प्रोसेस में फिर से स्टार्ट हो गया, वो भी हो सकता है। तीसरी पॉसिबिलिटी होती है जिसकी हम चिंता करते हैं कि कहीं पे यूट्रस का या यूट्रस के जो नीचे वाला पोर्शन, बच्चेदानी के जो नीचे वाला पोर्शन होता है जिसको सर्विक्स कहते हैं, वहाँ का कैंसर ना हो। खास करके लेडीज़ में अगर कभी इंटरकोर्स के बाद में ब्लीडिंग होती है तो उसमें जो है सर्वाइकल कैंसर, जो यूट्रस का नीचे वाला पोर्शन जो मैं कह रही हूँ सर्विक्स होता है, वहाँ से ब्लीडिंग होने के में इंटरकोर्स के टाइम सर्विक्स का कैंसर होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है। तो या फिर और कहीं वहाँ पे कोई स्किन की ग्रोथ या अंदर यूट्रस की इंटरनल लाइनिंग जैसे बढ़ जाती है, पोलिप्स कहते हैं। कई बार पुराने ऐसा भी होता है साठ सत्तर साल की उम्र में लेडीज़ आती हैं, उनके कोई फाइब्रॉइड या पोलिप पिछले बीस साल से पड़ा होता है साइलेंट, जब अंदर हार्मोन्स कम हो गए, सब कुछ ड्राई हो गया, तो वो फाइब्रॉइड या पोलिप्स भी सूख जाते हैं, उनमें से कभी अचानक से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। तो ऐसे कई कारण हो सकते हैं। या कई बारी सिर्फ यूट्रस की internal lining, vaginal internal lining जो बहुत ड्राइनेस होने के कारण, हार्मोन्स की कमी होने के कारण, वो इतनी ड्राई स्किन जो होती है वो क्रैक कर जाती है नेचुरल प्रोसेस में, वहाँ से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो जैसे मैंने कहा कि पचानवे परसेंट में कोई और ही कारण होगा, कैंसर नहीं भी होगा, तो वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। और जो पाँच परसेंट हम मान के चलते हैं कि जिनमें कैंसर होगा, उसमें भी कोई ज़रूरी नहीं कि उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, समय से डिटेक्ट हो जाएगा, समय से इलाज शुरू हो जाएगा, तो वो भी क्योरेबल होते हैं,
लेकिन उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि डॉक्टर के पास जाया जाए। तो ये आप सब टेस्ट करते हैं और उसके बाद जिस तरह का भी जिस जो भी प्रॉब्लम हो वो फिर इलाज किया जाता है।
सही समय पे। जी, तो पहले जो भी है अपना जनरल एग्जामिनेशन, ब्लड प्रेशर, ये ब्रेस्ट एग्जामिनेशन, सब कुछ तो गायनेकोलॉजिस्ट करेंगे ही, साथ में ही वो इंटरनल जो चेकअप करते हैं उसमें पैप स्मीयर टेस्ट लिया जाता है। सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज तक नॉर्मली पैप स्मीयर कहते हैं करना चाहिए सर्विक्स के कैंसर के लिए।
और 65 इयर्स की एज तक जिसको कैंसर नहीं हुआ तो बहुत रेयर पॉसिबिलिटी होती है उसके बाद होगा सर्विक्स कैंसर, तो उसके बाद पैप स्मीयर बंद कर देते हैं अनलेस किसी को बच्चेदानी का जो है, है ना।
बच्चेदानी का कैंसर जो होता है। जी।
और अगर किसी को ब्लीडिंग हुई है तो फिर अल्ट्रासाउंड भी होना चाहिए, क्योंकि अल्ट्रासाउंड में अगर यूट्रस में कोई कैंसर या ग्रोथ, या जैसे मैं कर, कहती हूँ कई बार कह रही थी पहले की कोई पोलिप फाइब्रॉइड है वो ब्लीड करना शुरू हो जाता है, कई बारी पस हो जाती है, बच्चेदानी का मुंह इतना टाइटली बंद हो जाता है, जो अंदर अंदर सिक्रीशंस है वो इकट्ठे होते रहते हैं, उसको हम लोग पायोमेट्रा बोलते हैं कि यूट्रस के अंदर पस इकट्ठी हो गई, या इवन ओवरी का कैंसर या फलोपियन ट्यूब का कैंसर, इन सब चीज़ों के कारण ऐसी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं।
यानी कि अगर ब्लीडिंग होती है तो ज़रूर डॉक्टर के पास जाए, लेकिन अगर इग्नोर किया तो क्या नुकसान हो सकते हैं वो भी आप बता दीजिए।
हंड्रेड परसेंट। तो इग्नोर करने में तो वही है कि अगर कैंसरस कुछ होगा वो बढ़ जाएगा तो फिर ला इलाज वाली स्टेज पे डायग्नोज होगा तो फिर मुश्किल है, फिर वो कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, सर्जरी, वो सब हम करते तो वही इलाज है, पर उसका कुछ फ़ायदा उतना नहीं हो पाता जितना अर्ली स्टेज में हो जाता है।
शायद कहीं ना कहीं हाँ, शायद कहीं ना कहीं जहन में महिलाओं के डर भी होता है कि कहीं कुछ निकल ना जाए, तो जो जैसे चल रहा है चलने दो, ये चीज़ बहुत होती है, वो नुकसान कर सकती
यस, हाँ बिल्कुल, वो जो कबूतर बिल्ली को देख के आंख बंद करता है तो बचता तो नहीं है ना, तो वो डर निकालना होता है मन में।
है। हाँ।
तो जो भी पेशेंट्स हमारे पास ओपीडी में आते हैं, once they are sexually active, जब उनका इंटरकोर्स होना शुरू हो गया, सेक्सुअल लाइफ शुरू हो गई, चाहे 25 साल के बाद कभी भी, तो हम कहते हैं कि पैप स्मीयर टेस्ट ज़रूर कराओ, चेकअप कराओ। कुछ लोग तो फिर पैप स्मीयर के नाम से कि ये कैंसर का टेस्ट है उसी से डर जाते हैं, पर समझाने में ज़्यादातर महिलाएं करा लेती हैं।
एक तो पैप स्मीयर ज़रूरी है और ब्लीडिंग हो तो ज़रूर डॉक्टर के पास तुरंत जाके चेकअप कराएं।
तो अल्ट्रासाउंड भी होगा,
हो सकता है सब कुछ नॉर्मल हो और हो सकता है कहीं कुछ प्रॉब्लम हो तो वक्त पर वो डायग्नोज होके उसका इलाज हो सकता है, पर इसे इग्नोर नहीं किया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल सही, या अच्छा, और ये इस तरह की जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो ओवरवेट लेडीज़ में ज़्यादा आती हैं, ये भी मैं हाँ हाँ, जिनका वज़न ज़्यादा है, क्योंकि चर्बी में जो ईस्ट्रोजन हार्मोन यंग एज में बनता है और बंद हो जाता है ना, तो वो ओवरीज में तो अंडा बनना बंद हो गया तो ईस्ट्रोजन हार्मोन ख़त्म हो गया, लेकिन शरीर के अंदर वो चर्बी के अंदर खास करके बनता रहता है।
जो मोटी होती है।
अब यंग एज में तो अंडा बनता है तो हार्मोन्स का बैलेंस रहता है, ईस्ट्रोजन बन रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन बन रहा है, तो उनका आपस में बैलेंस बना रहता है, तो शरीर में उसका कोई हानि नहीं होती है। लेकिन जो मेनोपॉज के बाद सिर्फ एक ही तरह का ईस्ट्रोजन हार्मोन बनता जा रहा है, उससे जो यूट्रस का कैंसर के चांसेस बढ़ जाते हैं, ब्रेस्ट के कैंसर के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि हार्मोनल वो इम्बैलेंस बहुत लंबे टाइम तक रहता है। तो वज़न को कंट्रोल में रखना यूट्रस के कैंसर से बचने और ब्रेस्ट कैंसर से बचने का एक तरीका है।
इसका भी ब्लीडिंग से कोई लेना देना है मेनोपॉज के बाद?
हाँ जी, जब ब्लीडिंग जब ईस्ट्रोजन हार्मोन बनता रहेगा तो यूट्रस की इंटरनल लाइनिंग थिकनेस बढ़ती रहेगी, तो वो एक स्टेज में आके जब थिकनेस बढ़ती जाती है तो फिर वो कैंसर का रूप भी ले सकती है। और ओवरवेट लेडीज़ में ये ज़्यादा होता है, और जिनको, जिन ओवर वेट लेडीज़ को जिनका वज़न ज़्यादा है और उनमें साथ में हाई ब्लड प्रेशर और हाई ब्लड शुगर, ये प्रॉब्लम्स हैं, उनमें चांस और भी ज़्यादा हो जाता
हम्म। यानी कि जो महिलाएं मोटी हैं, वज़न जिनका ज़्यादा है और ब्लड प्रेशर भी है और शुगर भी है, तो वो ज़रूर खासकर इस बात पर नोटिस रखें कि menopause के बाद ब्लीडिंग ना हो, और अगर होती है तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं।
है। शुगर भी है। बिल्कुल, हाँ, और अपना वज़न कंट्रोल में करें।
हाँ, कई बार चैलेंजेस होते हैं, बट आप डॉक्टर के पास तो जा ही सकते हैं, कंसल्टेशन।
चैलेंजेस होते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही।
Thank you so much ma'am.